सलाम दोस्तों, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Yaser's Desi Frag। तो आज हम बात करेंगे lattafa के तीन ऐसे perfumes जिसमें तीनों भी कुछ ना कुछ का क्लोन्स माने जाते हैं। एक हुआ Cedrat Boise का क्लोन जो Mancera की तरफ से आता है, दूसरा हुआ Paco Rabanne Invictus या फिर इन्विक्टस विक्ट्री का क्लोन, और तीसरा हुआ मेजों एंटनी मार्विन का मस्क अल फरांसी जो उनका बहुत ही टॉप सेलिंग आइटम है। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा सबसे फेवरेट इन तीनों में से जिसका नाम है lattafa Raed। Perfume के बारे में बात करने से पहले हम प्रेजेंटेशन के बारे में बात करेंगे। इसका प्रेजेंटेशन बहुत ही बढ़िया है, स्क्वायर बॉक्स में आता है, एकदम क्लासिकल प्रेजेंटेशन। lattafa अगर ये प्राइस पे आपको ऐसे प्रेजेंटेशन देते हैं तो सैल्यूट करना ही पड़ता है दोस्तों। ये Raed यहाँ पर लिखा हुआ है, एकदम ग्रे कलर का बॉक्स और साइड्स में ब्लैक कलर। यहाँ पे lattafa eau de parfum 100 M L लिखा हुआ है, पीछे भी lattafa लिखा हुआ है और यहाँ पे होलोग्राम स्टिकर। बॉक्स कुछ इस तरह खुलते हैं, यहाँ पे बॉटल का पोजीशन। तो चलिए बॉटल के बारे में बात करते हैं। बॉटल भी एकदम बढ़िया ये प्राइस पॉइंट पे, क्योंकि बेस भी इतना थिक है और कैप प्लास्टिक है लेकिन एकदम क्वालिटी टाइप ही दिखता है और यहाँ पे जो भी लेबल है वो भी एकदम हाई क्लास ही लगता है। जूस कलर भी आपको Mancera Cedrat Boise की तरह ही लगेगा, लेकिन मेरे ओपिनियन के हिसाब से मुझे ये perfect clone of Cedrat Boise नहीं कहूँगा, क्योंकि अगर आप perfect clone of Cedrat Boise ढूंढ रहे हैं तो मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पर कर चुका हूँ, जो एक्सेलेंसी और अरेबियन aroma दोनों के पास है Cedrat Boise, जो ऑलमोस्ट 85% सिमिलर है। ये मुझे सिर्फ 50% सिमिलर लगा Cedrat Boise के साथ, लेकिन मैं फिर भी इसको इतना तारीफ करूंगा क्योंकि ओवरऑल जो फॉर्मुलेशन है इसका एकदम बढ़िया, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा ट्विस्ट एंड टर्न्स जो lattafa ने किया है एकदम वेल प्लान्ड किए हैं, क्योंकि यहाँ पे Cedrat Boise की तरह सिट्रस ऑरेंज बर्गमो का फील आपको ज़रूर मिलेगा, लेकिन उसके साथ मल्तोल नोट भी आएगा जो कि बहुत ही बैलेंस्ड है। मल्तोल नोट का मतलब ये है कि जो Baccarat Rouge 540 में जो वो कैंडी फ्लॉस का वाइब देता है वो वाला नोट यहाँ पर भी महसूस होगा, जो आजकल बहुत लोगों को पसंद आता है, लेकिन यहाँ पे इतना डोमिनेंट नहीं है, तो मैं इसको Baccarat Rouge 540 का क्लोन भी नहीं कर सकता हूँ और Cedrat Boise का भी क्लोन नहीं कर सकता हूँ। लेकिन ब्लेंडिंग इतना बढ़िया तरीके से बनाया है कि एकदम बैलेंस्ड नोट है। यहाँ पे ड्राई डाउन में आपको वेनिला, पचूली, सीडरवुड और मस्क का भी महसूस होगा। ओवरऑल इसका फॉर्मुलेशन बहुत ही बढ़िया है, इसलिए मैं ये तीनों में से इसी को मेरा फेवरेट कहूँगा, क्योंकि फॉर्मुलेशन बहुत ही बढ़िया तरीके से बनाया है, मुझे बहुत ही पसंद आया था ये। परफॉर्मेंस भी इसका बहुत बढ़िया है, ढाई घंटे तक इसका प्रोजेक्शन और 9 से 10 घंटे तक इसका लास्टिंग रहा, जो इस प्राइस पॉइंट पे बहुत ही बढ़िया है। ये इसका दाम कुछ आता है 1200, 1300 या फिर 1400 के पीछे, मुझे ठीक से याद नहीं है क्योंकि मैं बल्क परचेज करता रहता हूँ तो मुझे ठीक से याद नहीं है, लेकिन 1200 या 1400 के बीच में ही मिलेगा। तो ये प्राइस पॉइंट पे बहुत ही बढ़िया ऑप्शन, समर इवनिंग्स के लिए बहुत सही रहेगा और विंटर के लिए भी ये सूट करेगा। डे टाइम में ये मलतोल और वेनिला की वजह से शायद आपके स्किन पे सूट ना करे, ये आपको खुद ट्राई करना पड़ेगा, लेकिन ओवरऑल ये एक वर्सेटाइल fragrance है, आप कोई भी मौसम में लगा सकते हैं। विंटर में तो बिल्कुल लगा सकते हैं, समर इवनिंग्स में अगर ज़्यादा धूप नहीं है तो फिर भी लगा सकते हैं। बहुत ही प्यारा perfume, कॉम्प्लीमेंट्स मिलने का बहुत हाई चांस है ये टाइप का फॉर्मुलेशन में, तो ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ये हुआ LATTAFA Raed. अगला जो perfume है पैको रबान का, जो बहुत ही पॉपुलर perfume आता था इनविक्टस, उसका एक नया रिलीज भी आया था इनविक्टस विक्ट्री, जो कि डार्क बॉटल में आता है, वही शेप का है, तो ये उसका क्लोन माना जाता है। मेरे हिसाब से भी ये वैसे ही लगता है क्योंकि इनविक्टस में जो विक्ट्री वर्जन आता है वो उतना एक्वाटिक नहीं है, बाकी नोट्स आपको सिमिलर ही लगेगा, वो टिपिकल जो इनविक्टस का वाइब है वो आपको उसमें भी मिलेगा, यहाँ पर भी मिलेगा। बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, आपको सेम इनविक्टस वाला डीएनए मिलेगा, थोड़ा कम एक्वाटिक वाइब के साथ। लेमन, लैवेंडर, पिंक पेपर और ड्राई डाउन में आपको टोंका वेनिला वो टाइप का fragrance महसूस होगा। बहुत ही बढ़िया ऑप्शन, कॉम्प्लीमेंट्स के लिए एकदम सही रहेगा क्योंकि इनविक्टस भी कॉम्प्लीमेंटिंग टाइप डीएनए है, बहुत लड़कियों को ज़्यादातर पसंद आता है। ये भी वही टाइप है, इनविक्टस है अगर कंपेयर किया तो 85 टू 90% ही कहूँगा। तो इनविक्टस विक्ट्री इसीलिए कहते हैं क्योंकि एक हुआ ये भी डार्क बॉटल जो विक्ट्री की तरह बना दिए हैं, और दूसरा जो है एक्वाटिक नोट थोड़ा सा कम है अगर इससे कंपेयर किया तो, क्योंकि विक्ट्री जो वर्जन आता है जैसे मैंने कहा उसमें एक्वाटिक नोट कम है और ड्राई डाउन में वेनिला और टोंका का ज़्यादा फील देता है। यहाँ पर भी वही प्रोफाइल है। तो अगर आप इनविक्टस डीएनए पसंद करते हैं तो ये ज़रूर ट्राई करना चाहिए, जिसका नाम है LATTAFA Hayati. अगर मैंने प्रेजेंटेशन दिखाना भूल गया तो माफ़ी चाहता हूँ। तो यहाँ पे हुआ बॉटल, एकदम ब्लैक कलर का टॉप, पीछे भी प्लेन, यहाँ पे Hayati लिखा हुआ है LATTAFA के साथ, और बॉक्स कुछ इस तरीके का आता है। यहाँ पे LATTAFA Hayati आगे भी वही लिखा हुआ है होलोग्राम के साथ। ये भी आता है 100 एम एल eau de parfum concentration में। ये भी आपको 1200 1400 के बीच में ही मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं तीसरा perfume जो एक मस्क बेस्ड perfume है जिसका नाम है प्योर मस्क। तो fragrance के बारे में बात करने से पहले प्रेजेंटेशन दिखा देता हूँ। सिंपल सा वाइट कलर का बॉक्स है, प्योर मस्क लिखा हुआ है। ये भी eau de parfum 100 M L का ही आता है, लेकिन इसमें आपको डिओड्रेंट फ्री मिल सकता है। कुछ बॉक्स में डिओड्रेंट नहीं आता है, लेकिन कुछ सीरीज ऐसे होते हैं जिसमें ज़्यादातर डिओड्रेंट भी आ जाता है।
ये हुआ deodorant made in UAE pure musk. ये एक typical white floral musk fragrance है। बॉटल भी बहुत बढ़िया है। यहाँ पे वाइट लेदर टाइप कैप है और बॉटल के अंदर थोड़ा सा ग्लास बॉल्स लगा दिए हैं। अब ये बस शो के लिए है, इससे fragrance से कुछ मतलब नहीं होता है। कुछ बॉटल में ना भी हो ये मुझे नहीं पता। अगर आपने मेजों फ्रांसिस एंथनी का मस्क अल फरांसी ट्राई किए हैं या फिर मस्क तहारा जो इंडिया में बहुत लोकल सेलर्स के पास होते हैं, जो एक थिक क्रीम जैसे दिखता है, वो वाला fragrance अगर आपको पसंद है तो ये ज़रूर ट्राई करना चाहिए। ये स्प्रे वर्जन में है, ये एकदम वाइट फ्लोरल मस्की थोड़ा सा पाउडरी टाइप fragrance है। वाइट मस्क, ब्लैक मस्क की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर। अगर आप white floral type musky fragrance पसंद करते हैं तो ये ज़रूर ट्राई करना। बहुत लोग होते हैं जो सिर्फ मस्क बेस्ड perfumes यूज़ करते हैं, उनके लिए ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन ये भी आएगा आपको 1200, 1300 के बीच में, और परफॉर्मेंस भी बहुत ही बढ़िया है। ये भी एक वर्सेटाइल fragrance है, कोई भी मौसम में लगा सकते हैं, विंटर, समर, डे टाइम या इवनिंग टाइम, जो भी मौसम या जो भी ओकेजन है, अगर आप मस्क fragrance पसंद करते हैं तो ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। परफॉर्मेंस भी बहुत बढ़िया है, 2-3 घंटे तक इसका प्रोजेक्शन और 8 से 9 घंटे तक इसका लास्टिंग, तो लास्टिंग में भी कोई भी कमी नहीं लगा मुझे। तो ये हुआ 3 LATTAFA फ्रेग्रेंसेस जो मैंने रिसेंटली खरीदा था कुछ 3-4 हफ्ते पहले। तो अगर आप इनमें से कोई भी अगर ट्राई किए हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपका ओपिनियन क्या है। तो वीडियो अगर पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करना और शेयर करते रहना। चलिए फिर मिलते हैं, जुड़े रहिए चैनल पर, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।